जय हिंद, वंदे मातरम। Agri journey YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो भाई पीवीएफटी के फॉर्म आपके भरने लगे हैं। जो भी स्टूडेंट यहाँ पे वेटनरी करना चाह रहा हो, यानी आपकी आप बीएफएससी करना चाह रहा हो, वो स्टूडेंट यहाँ पे फॉर्म जल्द से जल्द फिलअप कर देना, ठीक है। आपके फॉर्म सात तारीख से फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं। कैसे फॉर्म को फिलअप करना है आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे लाइव आपको दिखाऊंगा कैसे फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। आप अपने मोबाइल से भी फॉर्म को फिल कर सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। डेस्कटॉप मोड में मोबाइल को ओपन करके आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। सबसे पहले एक डाउट यहाँ पे बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है स्टूडेंट के द्वारा, क्या एग्रीकल्चर बैकग्राउंड के स्टूडेंट यहाँ पे पीवीएफटी का एग्जाम दे सकते हैं? तो नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे एग्रीकल्चर बैकग्राउंड के स्टूडेंट पीवीएफटी के लिए एलिजिबल नहीं है, वो फॉर्म भी नहीं भर सकते। अगर आपको वेटनरी का डिप्लोमा करना है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। मैं ऑलरेडी आपको कई बार बता चुका हूं, लेकिन आप लोग वीडियोस नहीं देखते हो, डिटेल में देखा करो, आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले फॉर्म को क्या करना है, आपको ऑफिशियल आपको वेबसाइट पे आ जाना है, ठीक है। आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड, तो इस पे आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है ऑनलाइन फॉर्म पर, ठीक है। ये देखिएगा आपके प्री वेटनरियन फिजिक्स टेस्ट के ऑनलाइन इस पे फॉर्म पे आप क्लिक करोगे तो इस टाइप से आपका एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको प्रोफाइल बनानी पड़ेगी भाई। अगर आपकी प्रोफाइल नहीं बनी है तो प्रोफाइल बनाने के लिए सिंपल आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे नॉर्मली आप क्लिक करोगे, ठीक है, ये आपका उम्मीदवार प्रोफाइल, तो आप नॉर्मली यहां से प्रोफाइल पंजीयन कर पाओगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर बनेगा, ठीक है। और अगर अगर बना हुआ है पहले से तो आप यहाँ पे फॉरगेट प्रोफाइल पासवर्ड पर क्लिक करके अपना पासवर्ड न्यू तरीके से जनरेट कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले तो बता दूं कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगने वाले हैं, ठीक है। प्रोफाइल बनाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले, फॉर्म भरने के लिए आपके कुछ भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगना है, मैं पहले बता दूं। प्रोफाइल बन जाएगी तो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके प्रोफाइल बनने में ही लगने। सबसे पहले बता दूं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। पहले आपकी फोटो लगेगी, ठीक है, नाम और डेट वाली आपकी फोटो लगेगी। नेक्स्ट आपका आधार कार्ड लगेगा, आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, जीमेल आईडी आपकी लगेगी, ठीक है, क्योंकि इन्हीं पे आपके जो है यहाँ पे मैसेजेस आएंगे कॉलेज अलॉटमेंट से रिलेटेड, तो ये होना चाहिए। नेक्स्ट आपका दसवीं की बारहवीं की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, और नो कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं लगना है, ठीक है। ओनली जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताया ओनली यही डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे नेसेसरी है। आप आधार कार्ड यहाँ पे नंबर जो है मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपकी पहले प्रोफाइल बनेगी, ठीक है, इसके बाद आपका फॉर्म फिल होगा। तो प्रोफाइल आप नॉर्मली यहाँ पे जो जो इन्होंने बोला हुआ है वो आप करके यहाँ पे प्रोफाइल बना सकते हो, ठीक है। और नॉर्मली कुछ भी नहीं करना है आपको। प्रोफाइल बनने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे जो है ग्रीन आइकॉन दिख रहा है, इस पे क्लिक करोगे, बस यहाँ पे आपको जो इनकी टर्म एंड कंडीशन है उनको यहाँ पे एग्री करना है और इसके बाद आप आगे बढ़ जाओगे। तो ये आपको यहाँ पे पंजीयन क्रमांक डालना रहेगा। जब आपकी जो प्रोफाइल बनेगी ना, प्रोफाइल में आपका पंजीयन क्रमांक रहता है, ठीक है, बारह से पंद्रह नंबर का वो होता है पंजीयन क्रमांक, वो आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी रहेगी और आपको यहाँ पे कैप्चर को फिल करना रहेगा, ठीक है। तो इसकी आप फिल करने के बाद जस्ट आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। भाई देख लो, ये मेरी प्रीवियस ईयर की आपकी यहाँ पे जो है प्रोफाइल है, ठीक है। इसमें आपका ये इंपॉर्टेंट होता है, आप पंजीयन क्रमांक देख रहे हो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसी के बेसिस पे आपका फॉर्म फिल होता है। तो ये पंजीयन क्रमांक आपको यहाँ पे जो है इसको याद रखना है, पंजीयन क्रमांक को, ठीक है। और नेक्स्ट आप यहाँ पे करते जाओगे, सारी चीजों को फिल कर दोगे। सबसे important Gmail ID, mobile number, मैं बार बार बोल रहा हूँ, वो आपको रजिस्टर्ड डालना पड़ेगा। तो ये चीजें नॉर्मली है, आप बिल्कुल ही परेशान नहीं हो, नॉर्मल चीजें आप जैसे ही वहां पे प्रोफाइल में क्लिक करोगे तो ये सारी चीजें आपको भरते हुए जाना है। क्या आपके पास ईडब्ल्यूएस है तो हाँ पे आपको क्लिक कर देना है। हायर सेकेंडरी पास हो तो ये आपको बिल्कुल हाँ नहीं। आप क्या मध्य प्रदेश के निवासी हो तो वो आपको हाँ करना है। अगर आपके अदर स्टेट के स्टूडेंट भी एलिजिबल है तो आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। नॉर्मली आप प्रोसेस करने के बाद नेक्स्ट आपको अपनी दसवीं की मार्कशीट के बेसिस पर यहाँ पे नाम फिल करोगे, सरनेम फिल करोगे, पिताजी का नाम फिल करोगे और डेट ऑफ बर्थ फिल करोगे, ठीक है। इसके बाद आप नीचे आ जाओ, यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ से आपका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाता है। ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्या आप किस वर्ग में आते हो, क्या आपके पास यहाँ पे फ्रीडम फाइटर है यानी स्वतंत्रता सेनानी का प्रमाण पत्र है, दिव्यांग हो, कृषक प्रमाण पत्र है, अगर आपके पास पूर्व भूतपूर्व सैनिक हो, इनमें से अगर कुछ है तो ठीक है। अगर आपके पास कृषक प्रमाण पत्र तो आपको कृषक पे चूज कर लेना, नहीं है तो आपको बिना वर्ग में चूज कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट आप क्या करो, क्या आप दिव्यांग हो तो बिल्कुल नहीं, विकलांग अगर हो तो आप यहाँ पे भर दो, हाँ नहीं हो तो आपको नहीं को चूज कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट आप यहाँ पे क्लिक करके जो भी आपको चीजें हैं इनको फिल कर लेना है, ठीक है। नीचे आ जाओगे आप। नॉर्मली अगर आप विकलांग हो तो आपको ये चीजें भरनी है, नहीं हो तो बस सारे ऑप्शन यहाँ पे क्लोज रहेंगे। नेक्स्ट आप नीचे आ जाओ, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है कि पाठ्यक्रमों जिसके लिए आवेदन कर रहे हैं, तो भाई मेरे हिसाब से यहाँ पे देखो चूज किया हुआ है कि ओनली आप बीबीएससी करना चाह रहे हैं या बीएफएससी करना चाह रहे हैं, तो मेरे हिसाब से मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा कि आपको उपरोक्त दोनों चूज करने हैं, बोथ यानी बीबीएससी और बीएफएससी दोनों चूज करो भाई, दोनों सही है, ठीक है। बट अगर कंपैरिजन किया जाए तो बीबीएससी सबसे बेस्ट है, बीएफएससी आपका जो है फिशरीज के लिए यहाँ पे कुछ जॉब्स निकलती हैं, बाकी बीबीएससी आपका बहुत बेस्ट है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे बोथ को चूज कर लो, दोनों सही रहेगा, ठीक है। आपके नंबर के अकॉर्डिंग आपको अलॉट कर दिया जाएगा। वैसे मेरे अकॉर्डिंग हो सकता है कि इसकी काउंसलिंग दोनों की अलग अलग हो, क्योंकि प्रीवियस ईयर में आपकी बीबीएससी की अलग काउंसलिंग हुई थी और बीएफएससी की अलग काउंसलिंग हुई थी, तो हो सकता है दोनों की काउंसलिंग अलग हो, ठीक है। नेक्स्ट क्या पूछा हुआ है, क्या आप आवेदित पाठ्यक्रम के लिए नियम पुस्तिका में उल्लेखित आवश्यक शैक्षणिक योग्यता रखते हैं? मतलब जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि बायोलॉजी ग्रुप के स्टूडेंट फॉर्म फिल करते हो, बिल्कुल हम रखते हैं भाई, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। नेक्स्ट, क्या आपकी जो शैक्षणिक योग्यता 2022-23 में शामिल हो रहे हैं, मतलब जो आपकी अभी एग्जाम दिया है आपने न्यूनतम, तो उसके लिए आपको नहीं पे क्लिक करना है। अगर अभी फिलहाल में ट्वेल्थ क्लियर किया है तो आपको हाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट आप नीचे स्क्रॉल करते हुए जाओगे, आपको सारा देखना है भाई पूरी, इन्होंने क्या लिखा है नोट लगा के, आवेदन के पास न्यूनतम अर्हता यानी काउंसलिंग की तिथि को अनिवार्य रूप से महत्वपूर्ण होना चाहिए। क्या लिखा हुआ है, क्या आप मध्य प्रदेश में स्थित पशु चिकित्सा एवं पशुपालन महाविद्यालय अथवा मत्स्य विज्ञान महाविद्यालय में अध्ययनरत हैं अथवा किसी भी कारण महाविद्यालय को छोड़ चुके हैं? यदि हाँ तो इस प्रवेश परीक्षा हेतु आपको आवेदन भरने की पात्रता नहीं है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना नहीं भाई, हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। मतलब आपका पहले आपने कभी ऐसा किया है कि आप जो है एडमिशन ले चुके हो किसी भी वेटनरी कॉलेज में और आपने कॉलेज छोड़ दिया हो, तो ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। और ये आप इसको नहीं पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट आपका, क्या आप पेमेंट सीट के लिए इच्छुक हैं? तो भाई अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हो तो तो आप पेमेंट सीट को चूज करो, अन्यथा मेरे अकॉर्डिंग पेमेंट सीट को बिल्कुल भी चूज मत करो भाई। पेमेंट सीट की फीस ऑलरेडी आप सभी को पता है कितनी हाई है। अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हूं तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पेमेंट सीट पे नहीं पे चूज कर लूंगा। भाई हमको पेमेंट सीट नहीं चाहिए, ओनली फ्री सीट चाहिए। अगर आप बैकग्राउंड आपका अच्छा है, स्ट्रांग हो, तो भाई पंद्रह से सोलह लाख यहाँ पे फीस रहती है, तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से भर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आप नीचे आओगे तो नीचे आप देख सकते हो आपको सेंटर एग्जाम सिटीज आपकी कौन कौन सी है। तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर पर फर्स्ट प्रायोरिटी देखो ये एग्जाम सिटी है, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, नीमच, रतलाम, सागर, सतना, उज्जैन, ये आपके एग्जाम सेंटर है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे भोपाल प्रायोरिटी, सेकंड नंबर पे आप किसको दोगे भाई, सेकंड पे ग्वालियर को प्रायोरिटी, ये अपने अकॉर्डिंग भर सकते हो, ठीक है, जहां भी आपको लगता है। जबलपुर फोर्थ पे आप यहाँ पे जो है रतलाम सेंड कर लो, अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सेंटर्स को फिल कर सकते हो। ओनली चार यहाँ पे आपको भरने के लिए सेंटर्स आए हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्लिक करके क्या करना है, इसको एग्री कर लेना है और आगे बढ़ जाना है। सारी चीजों को पढ़ के एग्री करके आप आगे बढ़ जाओगे। ये प्रोसेस मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। ये देखो आपका यहाँ पे फॉर्म भर चुका है बट अभी पेमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। आपको ऑलरेडी पता होगा कि जो जनरल कैटेगरी के उनको चार सौ रुपए पे करने हैं, ओबीसी एससी एसटी को दो सौ रुपए पे करने हैं और ईडब्ल्यूएस को भी दो सौ रुपए ही पे करने हैं। ये आपको ऑलरेडी पता होगा। ये फॉर्म अभी भरा नहीं है, पेमेंट हो जाएगा तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ जाएगा, भुगतान है, ठीक है। ये देख लो आप परीक्षा शुल्क क्या लग रहा है आपको, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है ना, तो देखो दो सौ साठ रुपए टोटल आपको चार्जेस लग रहे हैं, है ना। तो आपको क्या करना है, इनको सारी चीजों को रीड करके एक बार क्या जो चीजें मैंने भरी है वो सही है, तो इसको आपको प्रॉपर तरीके से एक बार रीड करना है, ठीक है। क्या जो चीजें भरी हुई है वो एकदम करेक्ट है, तो बस आपको करेक्ट करते करेक्ट करते हुए प्रोसेस टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। सिंपल प्रोसेस है, आप मोबाइल से कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी आपको बताया था। आप सिंपल प्रोसेस है, मोबाइल से भी चीजों को कर सकते हो, ठीक है। आपको अगर प्रिंट करना है तो प्रिंट कर दोगे और मोबाइल से आपको अगर भरना है तो ये आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पेमेंट भी कर देना है भाई कि किस टाइप से आपका पेमेंट का रहेगा ऑप्शन। तो आपको एमपी ऑनलाइन लिमिटेड का जो है यहाँ पे आपको पेमेंट के लिए चाहिए रहेगा। देखो ये आ गया ऑप्शन पूरा पेमेंट का। तो आप क्या करना चाह रहे हो, debit card, credit card, net banking, UPI, आप खुद से फॉर्म फिल कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी बताया था ना, ठीक है। तो आप डेबिट कार्ड चूज करोगे तो डेबिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, नेट बैंकिंग का ऑप्शन करोगे तो नेट बैंकिंग का आ जाएगा, ठीक है। ये सारी चीजें आपको यहाँ पे कर लेनी। अगर पेमेंट करना है तो मेरे को फॉर्म अभी फिल नहीं करना है तो मैं यहाँ पे पेमेंट नहीं करूंगा। बाकी आप लोग देख लो, सिंपल प्रोसेस है, मोबाइल से कर सकते हो, कहीं भी जाने की आपको जरूरत नहीं है। तो प्रोफाइल पहले क्रिएट कर लेना, सिंपल है प्रोफाइल क्रिएट करना, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है।
उम्मीदवार प्रोफाइल पे जाओगे तो फॉर्म पंजीयन क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको भरना पड़ेगा क्या आपकी प्रोफाइल पहले की है, तो नहीं भाई, आपको नहीं पे क्लिक करके और बस इसके बाद जस्ट आपका ये इस टाइप से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल के कैप्चर कोड फिल करके ओटीपी आ जाएगा, फिर आप सिंपल प्रोसेस कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपको कोई भी डाउट आता है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, इंस्टाग्राम टेलीग्राम भी फॉलो जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।